हेलो व्यूअर्स, फिर से स्वागत है आपको मेरे चैनल TechTrick Review में। आज का ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि आज मैं इस वीडियो में काफ़ी कुछ कवर करने वाला हूँ। बहुत सारे लोगों में ये कन्फ्यूजन होता है कि LED, OLED में क्या डिफरेंस होता है, OLED और QLED में क्या डिफरेंस होता है, और QLED, MicroLED में क्या डिफरेंस होता है, और कौन सा टेक्नोलॉजी जो है क्या Display technology यूज़ करके बना होता है। तो ये सारा जो क्वेश्चन होता है उसका आंसर मैं आज इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो प्लीज़ मेरा ये वीडियो एंड तक देखिए, और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और पास रहे बेल आइकन को दबा लीजिए। तो व्यूअर्स, काफ़ी लोग जो है कंफ्यूज रहते हैं LED के डिफरेंट डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़ के बारे में। तो आज मैं LED से लेकर MicroLED तक, जो कि अभी तक मार्केट में उतना अवेलेबल नहीं है, MicroLED जो कि एक one kind of future technology है, Display technology है, तो वो सारा जो टेक्नोलॉजी है मैं आज डिटेल में आपको एक्सप्लेन करूँगा कि कौन सा क्या है और कैसे आप उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं और डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं एक Display technology को दूसरे Display technology के साथ। तो पहले बताते हैं कि LED किसको कहा जाता है। LED एक नॉर्मल सा बेसिक टेक्नोलॉजी होता है जो पैनल में यूज़ होता है। इसमें एलसीडी स्क्रीन को पीछे से लाइट दिया जाता है। जब उसमें करंट पास होता है तो वो पीछे का जो लाइट होता है वो एलसीडी के ऊपर लाइट फेंकता है, जिस वजह से हमको जो पिक्चर है वो दिखाई देता है। सिंपल भाषा में इसको ही LED कहा जाता है। तो LED इतना कुछ कॉम्प्लिकेटेड नहीं है। LED जो है बेसिक जो पहले से मतलब इसके ऊपर से करके सारा जो नया टेक्नोलॉजी होता है वो LED बोलिए या QLED, MicroLED जो होता है, इस टेक्नोलॉजी को डिफरेंट डिफरेंट तरह से यूज़ करके बनाया गया है। तो ये बेसिक जो म-, मतलब टेक्नोलॉजी है, बेसिक जो उसका एल्गोरिदम है, ये यही है कि पीछे से इसको back, back lighting technology use होता है इसमें, जो कि एलसीडी को पावर देता है और पावर देने के वजह से हमें जो है पिक्चर दिखाई देता है। तो इसके बाद आता है OLED। OLED जो है एडवांस टेक्नोलॉजी होता है LED का। इसमें क्या होता है, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड यूज़ होता है। इसको मेनली कहा जाता है ऑर्गेनिक LED और organic light emitting diode technology इसको कहा जाता है, जिसमें होता है इलेक्ट्रोल्यूमिनेसेंट एक लेयर होता है पीछे इसका। इसमें कोई ब्लैक लाइटिंग नहीं होता है, बैक लाइटिंग नहीं होता है, इसके पीछे जो है लेयर बना होता है इलेक्ट्रोलुमिनेसेंट लेयर, जिसमें ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है जो इसको करंट देता है और करंट देने के बाद इसमें लाइट छोड़ता है। तो इस टेक्नोलॉजी को कहा जाता है OLED technology. OLED technology mainly दो तरह के होते हैं, एक होता है PMOLED, एक AMOLED। AMOLED normally जिसको हम एमुलेट स्क्रीन कहते हैं, और दूसरा PMOLED जो एमुलेट स्क्रीन जो होता है वो एक्टिव मैट्रिक्स OLED होता है और जो P M L E D OLED होता है वो पैसिव मैट्रिक्स OLED होता है। पैसिव मैट्रिक्स OLED उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, उतना देखने को नहीं मिलता है। जो मेनली यूज़ होता है अभी फ़िलहाल डिफरेंट डिफरेंट मोबाइल्स में भी यूज़ होता है, जो कि एमुलेट स्क्रीन यूज़ होता है। एमुलेट स्क्रीन में टेक्नोलॉजी में क्या होता है, एक एडवांस टेक्नोलॉजी होता है जिसमें T M T F T back plane use होता है, जिसके ज़रिए क्या होता है हर एक पिक्सल को इंडिविजुअली ऑन और ऑफ किया जा सकता है। मानो जहाँ पे ब्लैक सीन चल रहा है वहाँ पे पिक्सल जलेगा ही नहीं। ये जो टेक्नोलॉजी है ये आपको QLED में और MicroLED में भी देखने को मिल जाएगा। ये जो है एक एडवांस टेक्नोलॉजी होता है जिससे सबसे अच्छा हमें कॉन्ट्रास्ट रेशियो देखने को मिलता है। मतलब वाइट लेवल से ब्लैक लेवल का जो डिफरेंस होता है वो सबसे मैक्सिमम और सबसे ज़्यादा होता है। मतलब ब्लैक जो है उससे ब्लैक हो ही नहीं सकता, क्योंकि उस वहाँ पे जो पिक्सल्स होगा जहाँ पे ब्लैक सीन चल रहा है वो पिक्सल जलेंगे ही नहीं, वो ऑफ रहेंगे। और जहाँ पे वाइट स्क्रीन चल रहा है या कुछ कलर्स दिखाने हैं वहाँ पे वो कलर्स दिखेंगे, वो पिक्सल चलेंगे, और जहाँ पे नहीं ज़रूरत ज़रूरत है वहाँ पे वो पिक्सल्स ऑफ रहेंगे। तो ये एमुलेट स्क्रीन में पॉसिबल है। अब इस जो OLED जो टेक्नोलॉजी होता है मेनली इसको LG कंपनी ने डेवलप किया है। तो इस मेनली आप लोगों तो आप तो जानते ही हैं कि तीन जो कलर है मेनली रेड, ग्रीन और ब्लू, ये तीनों कलर से जो है डिस्प्ले बनता है। हर एक कलर जो हम टीवी में देखते हैं या किसी पैनल में देखते हैं वो सारा कलर जो है यही तीनों कलर से बना होता है, रेड, ग्रीन और ब्लू। तो अभी मैं इस OLED का जो प्रॉब्लम्स होता है उसके बारे में डिस्कस करूंगा। प्रॉब्लम ये होता है कि ये रेड और ग्रीन जो है इसका लाइफ स्पैन तो बहुत अच्छा होता है 46,000 आवर्स, और ग्रीन का जो होता है वो two lakh thirty thousand hours का जो लाइफ स्पैन होता है। लेकिन प्रॉब्लम ये हो जाता है जो ब्लू लाइट होता है उसका लाइफ स्पैन बहुत कम होता है, सिर्फ 14,000 आवर्स का। तो समय के साथ साथ क्या होता है, ये ब्लू लाइट जो है ख़राब हो जाते हैं, वो उतना कलर अच्छा प्रोड्यूस नहीं कर पाते, जिसके लिए कलर एक्यूरेसी जो है टाइम के साथ साथ ख़राब हो जाता है। दूसरा प्रॉब्लम ये आता है कि इसमें बर्निंग प्रॉब्लम देखा जाता जा सकता है। बर्निंग प्रॉब्लम क्या होता है, आप हो सकता है दिन में चार घंटा, पाँच घंटा, छः घंटा एक ही चैनल देखते हैं। कोई मूवी का चैनल हो सकता है, न्यूज़ चैनल हो सकता है, स्पोर्ट्स चैनल हो सकता है। तो वो जो चैनल होगा उसका जो लोगो होगा या नीचे कुछ टाइम दिखा रहा है, कुछ डेट दिखा रहा है, ये सब जो फिक्स जो चीज़ आपके स्क्रीन में होगा वो टाइम के साथ साथ वहाँ पे एक, एक स्पॉट क्रिएट करेगा। जब आप सपोज़ कि कोई और चैनल देख रहे हैं या कुछ और देख रहे हैं, कुछ और चल रहा है, लेकिन वहाँ पे वो स्पॉट जो है विजिबल होता जाएगा और दिन ब दिन ये बढ़ता जाता है। इस ये जो प्रॉब्लम है इसको बर्निंग प्रॉब्लम कहा जाता है। और एक और एक प्रॉब्लम होता है जो कि इसी तरह का होता है, उसको इमेज रिटेंशन प्रॉब्लम कहा जाता है। ये भी OLED में देखने को मिलेगा आपको।
ज़्यादा से ज़्यादा मतलब यूज़ करने पर यह होता है, जहाँ पे कुछ पिक्चर्स या इमेजेस जो है एक जगह पे अटक जाते हैं, उसका जो एक साया टाइप का हो जाता है स्क्रीन के ऊपर, पैनल के ऊपर, जो कि टाइम के साथ साथ और भी बढ़ता जाता है। तो ये तीनों तरह के प्रॉब्लम जो है OLED में देखने को मिलता है। लेकिन एक बात है, इसमें बैक लाइटिंग यूज़ नहीं होता है, इसीलिए इसमें क्या होता है, बेटर व्यूइंग एंगल आपको देखने को मिलेगा। QLED में उतना नहीं मिलेगा क्योंकि QLED में भी बैक लाइटिंग यूज़ होता है। तो इसके लिए आपको, अगर आपको बेटर व्यूइंग एंगल चाहिए तो आपको OLED की तरफ जाना चाहिए, क्योंकि इसमें बैक लाइटिंग नहीं यूज़ होता है, इसलिए व्यूइंग एंगल अच्छा मिलता है। तो ये हो गया OLED। अब हम जाएंगे QLED के पास। QLED जो है एक और भी एडवांस टेक्नोलॉजी है, इसमें क्वांटम डॉट टेक्नोलॉजी का यूज़ होता है। क्वांटम डॉट इसलिए इसको QLED कहा जाता है। क्वांटम डॉट क्या होता है, ये डिफरेंट डिफरेंट क्वांटम डॉट या क्वांटम नैनो पिक्सल से बना होता है। ये नैनो पिक्सल्स इतने छोटे होते हैं, जैसे सन के मुकाबले हम जितने छोटे हैं, हमारे मुकाबले वो पिक्सल्स उतने ही छोटे होते हैं। तो ये जो नैनो पिक्सल्स है, इसके बदौलत ये स्क्रीन जो है बना होता है और ये साइज़ में बहुत बड़े होते हैं और इसमें बहुत मिलियंस मिलियंस पिक्सल्स यूज़ होता है, जो कि जितना बेसिक चीज़ है, जितना हम पिक्सल्स बढ़ा पाएंगे, जितना पिक्सल्स ज़्यादा होगा उतना पिक्चर क्लैरिटी अच्छा होगा, पिक्चर फटेगा नहीं, जूम करोगे तो अच्छा पिक्चर फिर भी दिखाई देगा आपको। तो पिक्सल्स ज़्यादा होना बहुत इंपॉर्टेंट है better picture clarity, better colour, better brightness, better image quality आपको प्रोड्यूस करने के लिए, जो कि QLED में आपको देखने को मिल जाएगा, क्योंकि इसमें जो है nano particles, nano pixels use होता है, जो आपको बहुत ही मतलब पिक्चर क्लैरिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छा देगा। QLED में बेनिफिट क्या मिलता है? QLED में आपको OLED की तरह image retention problem, burning problem नहीं देखने को मिलेगा। और OLED में एक और अच्छा चीज़ ये है कि आपका जो ब्राइटनेस है वो बहुत ही ज़्यादा होगा। OLED में आपका ब्राइटनेस जो है सिर्फ 1000 निट्स का होगा और QLED में क्या होगा, वो 2000 निट्स का आपको मिल जाएगा, जो कि डबल है, बहुत ही ज़्यादा क्लैरिटी आपको प्रोवाइड करेगा। इसके बाद आता है माइक्रो LED। MicroLED जो है OLED का ही एक डेवलप्ड मतलब Display technology है, जो कि आप बोल सकते हैं कि फ्यूचर Display technology है, क्योंकि ये अभी तक मार्केट में अवेलेबल उतना नहीं है। सैमसंग इसके ऊपर काम कर रहा है। सैमसंग ऑलरेडी दो पैनल इसका निकाल चुका है, जो कि लास्ट ईयर निकाला था। एक 75 इंचेस का है और दूसरा 219 इंचेस का है। और मोस्ट प्रोबेबली दिस ईयर या नेक्स्ट ईयर सैमसंग इसको मार्केट में लॉन्च करने वाला है और भी दो पैनल के साथ, जो एक होगा 292 इंचेस में और एक होगा 583 इंचेस का।
तो ये जो है बहुत बड़े बड़े टीवी आपको देखने को मिल जाएगा इसमें। इसमें भी बहुत छोटे छोटे पिक्सल जो है, मिलियंस ऑफ पिक्सल से ये जो Display technology ये बना होता है। और ये OLED का डेवलप्ड मतलब टेक्नोलॉजी है। जो OLED में जो आपको प्रॉब्लम देखने को मिलते थे वो सारे प्रॉब्लम्स इसमें नहीं होगा। और ये जो है और भी better display, better image quality, better brightness, better luminance आपको प्रोवाइड करेगा। ये इसके लिए ही MicroLED जो है बनाया गया है। और MicroLED का एक और बेनिफिट है जो कि बहुत ही मतलब डिफरेंट सा है, वो ये है कि इसमें ऐसा नहीं है कि आपको 219 इंचेस का ही टीवी लेना है या 75 इंचेस का टीवी लेना है, 292 इंचेस का टीवी लेना है, ऐसा नहीं है। आप इसको अपने हिसाब से मैनुअली चेंज कर सकते हैं। मैनुअली उस, उसको आपको जितना चाहिए उस हिसाब से आप इसको रेशियो बना सकते हैं। कुछ भी, अगर आपको 50 इंचेस का चाहिए, अगर आपको 70 इंच का चाहिए, आप अगर आपको 100 इंचेस का चाहिए तो आप बना सकते हैं। कैसे? क्योंकि इसमें जो है ऐसा नहीं है कि आपको बड़ा सा एक पैनल मिलेगा, इसमें छोटे-छोटे पैनल से एक बड़ा टीवी बनाया जाता है। आपको जो है बहुत सारे पैनल्स मिल जाएंगे, उस सारे पैनल्स को जोड़ के आप एक टीवी बना लेंगे। आपको जितना रेजोल्यूशन चाहिए, जितना बड़ा टीवी चाहिए, जितना छोटा चाहिए, जैसे रेशियो में चाहिए, वैसा आप इसको मैनुअली कन्वर्ट करके बना सकते हैं। तो ये इसका टेक्नोलॉजी का बेनिफिट है कि आप कोई भी अपने हिसाब से इसको बना सकते हैं। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैंने LED से लेकर MicroLED तक जितने सारे Display technology हैं अभी तक मार्केट में हैं और आने वाले हैं, वो सारे आपके साथ डिस्कस कर दिए हैं। अभी आप शायद समझ गए होंगे कि कौन सा Display technology कैसा है और किस तरह से उसको डिफ्रेंशिएट किया जा सकता है, कौन सा अच्छा है, कौन सा बुरा है, आपके लिए कौन सा अच्छा होगा, कौन सा आपके लिए आइडियल होगा, आप ये इजीली अब जो है चूज़ कर पाएंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपका मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, comment कर दीजिए और शेयर कर दीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you. जय हिंद, वंदे मातरम।